The maximum channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में बताएंगे जिससे आप अपने स्क्रीन को आसानी से रिकॉर्ड कर पाएंगे। तो इंटरनेट पे बहुत सारी Screen Recorder की एप्लीकेशंस होती हैं, लेकिन उसमें से जो सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है आज मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। तो वीडियो पे बने रहें और अंत तक देखें। तो इसके लिए दोस्तों हमें चलना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे आने के बाद आपको टाइप करना है Screen Recorder, ये वाला। अब चार नंबर पे जो एप्लीकेशन है विडमा वीडियो स्टूडियो, एक करोड़ इसके डाउनलोड्स हैं और 4.6 की रेटिंग है। तो आपको इसको ही डाउनलोड करना है दोस्तों। तो इसको क्लिक करिए और आप इसको इंस्टॉल करिए। तो ये एप्लीकेशन अभी इंस्टॉल हो रही है। तो इसको आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको इसको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद दोस्तों यहाँ पे डोंट आस्क अगेन का कॉलम आ रहा है, इसको आपको क्लिक करना है और अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद ये एप्लीकेशन आपसे एक परमिशन मांगती है जो आपके फ़ोन में डिफरेंस टाइप्स ऑफ डिस्प्ले के रूप में दिखेगा। तो मेरे सामने इस तरह का डैशबोर्ड दिख रहा है, तो इसको हम परमिशन दे देंगे। परमिशन देने के बाद आपको बैक करना है और इस एप्लीकेशन को अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको इसकी सारी परमिशंस को डन करना है, ये गॉट it करना है। फिर आपको जस्ट इसके सेटिंग में आना है जो राइट हैंड साइड में दिख रहा है। सेटिंग में आने के बाद आपको कुछ चेंजेस करने होंगे, जैसे कि आपको वीडियो डाउनलोड करना है, वीडियो बनानी है यूट्यूब के लिए, तो वीडियो सेटिंग में आपको आना है और यहाँ पे आपको रेजोल्यूशन सेट करना है। तो एच डी रेजोल्यूशन के लिए सेवन ट्वेंटी पी का ऑप्शन ही आपको चूज़ करना है जो यूट्यूब के लिए होता है। क्वालिटी आपको ऑटो रखनी है। इसमें भी बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, ऑटो ऑप्शन रखिए, ये ज़्यादा बेटर है। इसमें high quality, excellent quality, standard quality और लो क्वालिटी भी मिलती है। आप अपने हिसाब से वीडियो को बना सकते हैं। तो आपको एज इट इज़ रखना है। एफ सी एफ आप इसको भी चूज़ कर सकते हैं। इसमें भी बहुत सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं, आप ऑटो पे ही रखिए। फिर आपको जस्ट बैक कर लेना है। दोस्तों इसमें आप सत्तावन एम बी तक के वीडियो आराम से बना सकते हैं। और मिक्स इसकी एस्टिमेटेड फाइल साइज़ जो है वो सत्तावन एम बी पर मिनट की है। अब आपको परमिशंस के रूप में रिकॉर्ड विथ स्क्रीन ऑफ दिख रहा है, तो आपको इसको क्लिक कर लेना है, इसको परमिशन दे देना है। शेक टू स्टॉप रिकॉर्डिंग, इसको ऑन करने की ज़रूरत नहीं है। हाइड स्क्रीनशॉट प्रीव्यू, इसको आप ऑन कर सकते हैं।
और फेस कैम ब्रश को भी आप अलाउ कर सकते हैं। तो ये है सेटिंग। अब दोस्तों इसको हम कैसे यूज़ करें, उसके लिए आपको जस्ट नीचे आपको स्टार्ट का ऑप्शन दिख रहा होगा, start and stop right hand side में, इसको क्लिक करना है और आपको रिकॉर्ड पे आना है और इस एप्लीकेशन को अलाउ करना है। जैसे ही आप इसको अलाउ करते हैं, ये एक परमिशन मांगता है, इसको स्टार्ट कर देते हैं, वीडियो आपकी स्टार्ट हो जाती है। अभी आप इसमें कुछ भी रिकॉर्ड करते हैं तो ये रिकॉर्ड होगा और नीचे आप देख सकते हैं कि टाइमर चल रहा है। तो इसके लिए मैं आपको कुछ रिकॉर्ड करके दिखाता हूँ। तो हम बैक आते हैं। अब हम आपको एक एप्लीकेशन और इंस्टॉल करना सिखाते हैं। जैसे कुछ भी आप टाइप कर सकते हैं, Screen Recorder ही देख लेते हैं फिर से। तो ये चार नंबर का एप्लीकेशन है, ये ऑलरेडी इंस्टॉल दिख रहा है। इसको जस्ट आप ओपन करेंगे तो फिर से आप उसी ऐप पे पहुंच जाएंगे। तो अब ये देखते हैं कि ये रिकॉर्ड हुआ कि नहीं। इसके लिए आपको जस्ट ऊपर से स्क्रॉल कर लेना है और आप ये देख सकते हैं कि पास स्टॉप वाला जो ऑप्शन है, ये हमारा एप्लीकेशन आपको स्टॉप।
तो दोस्तों, इस Screen Recorder application की मदद से आप आसानी से वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे अपने स्क्रीन की। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Please like and subscribe my channel. Thank you.